Hello everyone, welcome to our channel. आज है हमारी ब्लाउज़ क्लास का 28वां दिन और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग का वीडियो शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप सभी की रिक्वेस्ट पर है। और इससे पहले भी मैंने कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग का वीडियो शेयर किया है, लेकिन ये ब्लाउज़ क्लास की सीरीज़ है, इसी के अकॉर्डिंग मैं वापस आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। और आज मैंने ब्लाउज़ से नाप नहीं लिया हुआ है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है अगर मैं ब्लाउज़ से नाप लेकर कटिंग दिखाती तो। तो यहाँ पर मेरा बॉडी मेज़रमेंट लिया हुआ है मैंने, और बॉडी मेज़रमेंट जो भी आता है उसमें आपको दो इंच लूजिंग ऐड करना है। तो मैं एक और वीडियो बना दूँगी जिसमें हम ब्लाउज़ से नाप लेना देख लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप ये नाप देख लीजिए, ये बॉडी मेज़रमेंट का नाप है और उसमें मैंने दो इंच लूजिंग ऐड की है। और यहाँ पर मैंने एक कार्ड शीट ली हुई है जो कि मेरी डबल फोल्ड में रखी हुई है, आप सिंगल भी रख सकते हैं। हम यहाँ बैक पार्ट नहीं बनाएंगे क्योंकि back part simple back part की तरह ही रहेगा, लेंथ में एक इंच प्लस करना है, इसीलिए मैं फ्रंट पार्ट बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं फ्रंट पार्ट की लंबाई ले रही हूँ। तो लंबाई जितनी भी आपको तैयार चाहिए एग्जैक्ट लेना है, उसमें कुछ भी प्लस करने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आप बिगिनर हैं और आपको लगता है छोटा हो जाएगा ऐसा कुछ, तो आप आधा इंच प्लस कर सकते हैं, बाकी कोई ज़रूरत नहीं है आपको प्लस करने की, एग्जैक्ट ही लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे चौदह, साढ़े चौदह तैयार चाहिए तो मैंने एग्जैक्ट ले ली है। अब यहाँ पर बंद भाग खुला भाग देख लीजिए, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। अब सबसे पहले काम आपको करना है, जिधर भी आप गले का निशान लगाएंगे ना, उस साइड से आपको दो से ढाई इंच पर एक निशान लगाना है। अब दो कब लगाना है, ढाई कब लगाना है, तो नॉर्मल साइज़ में आपको दो इंच पर एक निशान लगाना है और जब हैवी साइज़ हो तो आपको ढाई इंच पर लगाना है। यहाँ पर मैं थर्टी सिक्स साइज़ का बना रही हूँ तो मैं दो इंच पर एक निशान लगा दूँगी। तो यहाँ पर मैंने दो इंच पर निशान लगाकर एक लाइन ड्रॉ कर दी है। और अब इस दो इंच को हम बिल्कुल भूल जाएंगे, बिल्कुल भी अब इसे ध्यान नहीं रखना है। अब एज इट इज़ मार्किंग करनी है जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज़ में करते हैं। अब इस दो इंच को आप बिल्कुल भूल जाइए। अब देखिए शोल्डर का निशान लगाएंगे सबसे पहले, तो शोल्डर हमारा है तेरह, तो तेरह का हम आधा कर लेंगे तो हमारा कितना आएगा, साढ़े छः आएगा, है ना। अब साढ़े छः आएगा, लेकिन क्या करेंगे कि हम इसमें से थोड़ा माइनस करेंगे। तो यहाँ पर मैं आधा इंच माइनस करके एक निशान लगा रही हूँ, ठीक है। आप चाहे तो एक इंच भी माइनस कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आर्म होल साढ़े छः ले रही हूँ। शोल्डर में मैंने आधा करके आधा इंच माइनस किया है और अब यहाँ पर मैं सीधी लाइन बना दूँगी। अब लाइन बनाने के बाद मैं गले की चौड़ाई का निशान लगाऊंगी। तो मैं यहाँ पर पौने तीन इंच ले रही हूँ, आप चाहे तो सीने का बारहवां भाग करके भी ले सकते हैं, ठीक है, वो भी एक फॉर्मूला होता है, या फिर आप ढाई ले सकते हैं, पौने तीन ले सकते हैं। अब गले की लंबाई जो है मैं साढ़े छः ले रही हूँ, मुझे इतनी ही तैयार चाहिए तो इसी के अकॉर्डिंग मैंने ले लिया है साढ़े छः इंच।
अब यहाँ पर एक बॉक्स जैसा शेप बना दिया है। अब शेपर की हेल्प से यहाँ पर हम शेप दे देंगे। शेपर आप ज़रूर रखिए अपने पास, बहुत हेल्पफुल होता है ये और हमारा काम भी बहुत आसान हो जाता है। अब यहाँ पर आर्म होल की जगह आपको क्या करना है, आर्म होल की जो लेंथ है हमें शेप देना है, इसलिए हम आर्म होल लेंथ का हाफ निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरा हाफ निकाल लिया है मैंने, आप अंदाज से भी दे सकते हैं। उसके बाद जो कोना है ना वहाँ पर इंच टेप रखेंगे और एक इंच पर एक निशान लगाएंगे, क्योंकि फ्रंट पार्ट में हम हमेशा एक इंच पर ही गोलाई देते हैं। अब हम यहाँ पहले सीने का नाप लगाएंगे, लेकिन ध्यान रखना है वो जो दो इंच का निशान है ना उसे छोड़ते हुए लेना है। तो मेरा यहाँ चेस्ट है थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स का हम फोर्थ पार्ट करेंगे यानी कि चौथा हिस्सा, तो हमारा नाइन इंच आएगा यहाँ पर। तो मैंने नाइन इंच पर निशान लगा दिया है। प्लस दो हम इसमें मार्जिन ऐड कर देंगे, तो यहाँ पर मेरा कुल मिलाकर इलेवन इंच हो गया है। अब उसके बाद हम कमर का निशान लगाएंगे, तो कमर में भी आपको ऐसे ही करना है, जो भी कमर है उसका फोर्थ पार्ट कर लीजिए। तो मेरी बत्तीस कमर है तो बत्तीस कमर का चौथा हिस्सा आठ होगा और यहाँ पर हम दो इंच मार्जिन का लेंगे, प्लस आधा इंच मैं यहाँ पर डाट के लिए एक्स्ट्रा लेती हूँ। तो कुल मिलाकर मेरा यहाँ ढाई इंच हो गया है इस तरीके से। या फिर आप सीधा सीधा भी ले सकते हैं सीने और कमर को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पर निशान मिला देंगे इन दोनों को। अब निशानों को मिलाने के बाद हम शेपर से यहाँ पर शेप देंगे। तो फ्रंट पार्ट का जो शेप होता है उसे इस तरीके से बाहर की तरफ निकाल कर हम शेप देते हैं, तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है आस्तीन की जगह भी, और झोल भी नहीं आता है बगल में हमारे। तो इस तरीके से शेपर की हेल्प से शेप देना काफ़ी ईजी हो जाता है, तो आप शेपर ज़रूर रखें अपने पास। तो इस तरीके से शेपर को रखना सीख लीजिए, कैसे रखकर शेप देना है। अब यहाँ पर हमेशा अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा कि मैं यहाँ पर शेप नीचे की तरफ उतारती हूँ, तो इससे बगल में फूलन नहीं आती है, जो फूलन आती है ना, झोल आता है, वो नहीं आता है। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने शेप दे दिया है। अब हम यहाँ पर नेक की तरफ डाउन करेंगे, क्योंकि मैं इसका बैक नेक, पीछे का गला टीप बनाने वाली हूँ। तो नेक कैसे डाउन करना है, यहाँ पर आधा इंच पर एक निशान लगाना है। नॉर्मली हम आर्म होल वाली साइड डाउन करते हैं, लेकिन बैक नेक डीप है, तो आपको नेक इस तरीके से डाउन करना है। तो यहाँ पर अब आप नेक डाउन करना भी सीख जाएंगे कि किस तरीके से डाउन करना है, ये तरीका होता है। आप देख लीजिए, यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें लिख दी है कि किसे क्या कहा जाता है। ठीक है, अब इसके बाद हम बेल्ट का निशान लगाएंगे। तो बेल्ट में गले की साइड से तीन इंच पर एक निशान लगाऊंगी। ये बेल्ट हमारे बिना काम का रहेगा, लेकिन फिर भी हमें नाप लगाना ज़रूरी है, ये काम में नहीं आएगा हमारा। तो गले की तरफ से मैंने तीन इंच पर एक निशान लगा दिया है। अब जो फिटिंग वाली साइड है वहाँ पर जाकर हम आधा इंच कम कर देंगे और ढाई इंच पर एक निशान लगा देंगे। अब इन दोनों निशानों को स्केल की हेल्प से मिला देंगे हम।
तो यहाँ पर मैंने निशान को मिला दिया है। अब हम जो हमारा मेन निशान है ना फिटिंग का, वहाँ पर भी एक लाइन बना देंगे, क्योंकि हमें साइड पट्टी का निशान लेना है इसलिए। तो मैंने लाइन बना दी है यहाँ पर और ये हमारा दो इंच मार्जिन हो गया। ठीक है, अब साइड पट्टी के निशान के लिए हम जो हमारा फिटिंग वाला निशान है ना, वहाँ पर इंच टेप रखेंगे, अंदर वाले निशानों पर नहीं रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने इंच टेप रख दी है। अब नॉर्मली आपको ढाई से सवा तीन तक ले सकते हैं, वैसे तीन इंच भी काफ़ी होता है। नॉर्मल साइज़ में आपको ढाई इंच पर एक निशान लगाना है फिटिंग वाले निशान से, और हैवी साइज़ में तीन, और बहुत ज़्यादा हैवी है तो सवा तीन। या फिर आप एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पर आपका जो ब्लाउज़ है तैयार, उसमें आप सीधी साइड ले लीजिए और नाप लीजिए कि साइड पट्टी कितनी आ रही है। तो इस तरीके से लेकर भी आप निशान लगा सकते हैं। और ऐसे ही आप लगाना चाहते हैं तो नॉर्मल साइज़ में ढाई, पौने तीन, तीन तक आप लगा सकते हैं। यहाँ पर मेरा थर्टी सिक्स है, मैं पौने तीन इंच पर लगा रही हूँ, पर कभी भी आपको तीन, सवा तीन से ज़्यादा नहीं करना है, ये काफ़ी होता है। तो इस तरीके से निशान लगाने के बाद अब हम गले की साइड से डेढ़ इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये सभी साइज़ में आपको इतना ही लेना है। गले की साइड से मैं डेढ़ इंच ले रही हूँ, नीचे की साइड ऊपर की तरफ से मैंने नहीं लिया है। अब इन दोनों निशानों को शेप देते हुए मिला लेंगे। लेकिन यहाँ पर एक ध्यान देने की बात है कि जब आप शेप देते तो हो सकता है आप साइड पट्टी को छोटा या बड़ा कर दे तो आपका पूरा ब्लाउज ख़राब हो सकता है, इसलिए आपको एक नाप लेना है। यहाँ पर जहाँ पर हमारा शेप दिया ना हमने एक इंच का, वहाँ पर से आपको देखना है कि कभी भी आपको ढाई इंच से कम नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसीलिए एक निशान लगा लीजिए ढाई इंच पर, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और ये भी सभी साइजेस के लिए एक ही फॉर्मूला है। तो मैंने ढाई इंच पर निशान लगा लिया है। इस ढाई इंच के बाहर की तरफ आप कटोरी का निशान ले सकते हैं, लेकिन अंदर नहीं ले सकते हैं क्योंकि वो अंदर साइड पट्टी रहेगी और साइड पट्टी सेंटर से ढाई इंच में कभी भी कम नहीं होनी चाहिए, इतनी तो रहनी ही चाहिए। ठीक है, तो अब यहाँ से यहाँ के निशान को मैंने इस तरीके से मिला दिया है। अभी मैं डार्क कर लूँगी इसे। तो इस तरीके से आप एक बार देख ज़रूर लीजिए, हो सकता है गोलाई देने में आपका ढाई इंच से कम हो जाए। अब यहाँ पर हमें आधा इंच बढ़ाना है और गले की तरफ भी इसे बढ़ाना है। तो यहाँ पर मैं निशान रखकर आधा इंच पर एक निशान लगा दूँगी, इंच टेप रखकर, सॉरी। तो यहाँ पर मैंने इसे आधा इंच बढ़ा लिया है बेल्ट की तरफ। अब यहाँ पर भी इंच टेप रखेंगे और आधा इंच इसे बाहर की तरफ निकालेंगे। तो यहाँ पर भी मैंने हाफ इंच पर एक निशान लगा दिया। अब यहाँ पर भी हम एक लाइन बना देंगे। अब लाइन बनाने के बाद ये जो निशान था ना हमारा, जो हमने दो इंच लिया था, इसे मिक्स कर कर पूरा नापेंगे, क्योंकि अब हमें शेप लगाना है। तो पूरा नापना है आपको यहाँ से यहाँ तक ये दो इंच के निशान को मिक्स करते हुए कि आपका कितना आ रहा है। तो मेरा आ रहा है एट पॉइंट थ्री, यानी कि सवा आठ। तो अब हमें इसका हाफ निकालना है कटोरी के टक्स के लिए। तो हाफ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसे एक तरफ से इस तरीके से उठा लेंगे तो इसका सेंटर आ जाएगा और इस तरीके से इसे प्रेस कर देंगे।
तो यहाँ पर हमारा सेंटर पॉइंट निकल कर आ जाएगा। अब हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। तो ये हमारा कटोरी का डाट के लिए आ चुका है। अब ये निकालने के बाद में अब हम यहाँ पर टक्स के लिए मार्किंग करेंगे। तो उसके पहले आपको क्या करना है कि ये जो निशान आपने लगाया है ना, इससे नीचे की साइड आपको एक से डेढ़ इंच पर एक निशान लगाना है। अब एक इंच पर कब लगाना है, जब आपके ब्लाउज की लेंथ नॉर्मल है तो आप एक इंच पर लगा दीजिए, और अगर आपकी ब्लाउज़ की लेंथ पंद्रह तक है तो आप डेढ़ इंच पर एक निशान लगा दीजिए। ठीक है, ध्यान रखना सेंटर पॉइंट पर मैंने इंच टेप रखी और एक इंच पर एक निशान लगाया है। अगर ब्लाउज़ की लेंथ ज़्यादा है तो आपको डेढ़ इंच पर लगाना है। अब यहाँ पर इस बेल्ट को मिला लेंगे हम। अब मैंने इसे मिला दिया है। अब मिलाने के बाद इन दोनों निशानों को हम इस तरीके से मिला देंगे। तो यहाँ पर इन निशानों को मैंने मिला दिया है स्केल की हेल्प से। अब इन दोनों निशानों को भी हमें मिलाना है आपस में। देखिए यहाँ पर शेप बन गया है। अब इसे भी हम मिला लेंगे। तो इस तरीके से स्केल की हेल्प से इसे भी मिला देंगे हम इन दोनों निशानों को। तो यहाँ पर मैंने इन निशानों को भी मिला दिया है। तो देख सकती हैं हमारी कटोरी का शेप बनकर पूरा तैयार हो गया है यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसमें जो बेल्ट होता है ना उसका कोई यूज़ नहीं होता है, पर हमें फिर भी इसका निशान लगाना होता है। बेल्ट अब हम अलग से काटेंगे पेपर पर, ये पेपर कोई काम नहीं है इसका। तो यहाँ पर पूरी मेरी मार्किंग हो चुकी है। अब कटोरी में डार्ट कैसे डालना है, टक्स कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले जो पूरी मार्किंग हुई है इसकी हम कटिंग कर लेंगे, लेकिन उसके पहले बेल्ट के लिए कपड़ा देख लेते हैं इस नाप का, इतनी लंबाई का। आप यहाँ पर दो इंच कम लंबा भी ले सकते हैं बेल्ट के लिए, क्योंकि डार्ट आ जाएगा कटोरी में तो आप ये दो इंच कम भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि दो इंच का यहाँ पर टक्स रहेगा, है ना, तो आप दो इंच छोटा भी ले सकते हैं। ठीक है, अब मैं पहले इसकी कटिंग कर लूँगी यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं इसकी कटिंग पहले कर लूँगी, उसके बाद हम बेल्ट की कटिंग करेंगे और कटोरी का डाट लगाएंगे। तो कटिंग भी मैंने स्टेप बाय स्टेप बताई है ताकि आप आसानी से सीख सकें। तो यहाँ पर ये हमारा एक्स्ट्रा है और यहाँ कटोरी की कटिंग आपको बिल्कुल आराम से करना है, कभी ज़्यादा ज़्यादा न कट जाए इसलिए। तो इस तरीके से मैं कटिंग पूरी आराम से करूँगी यहाँ पर। और ये जो बेल्ट रहेगा ये किसी काम का नहीं रहेगा। और इस तरीके को देखकर देखिए यहाँ पर मैं नेक डाउन कर दिया है और इस तरीके को देखकर आप किसी भी साइज़ का कट कर सकते हैं बहुत आसानी से। अब यहाँ पर मैं एक दो पॉइंट इतना एक्स्ट्रा लेकर कट कर दूँगी। तो इस तरीके से हमारी कटिंग हो गई है। अब हम बेल्ट का निशान लगाएंगे। तो बेल्ट मुझे तीन इंच तैयार चाहिए गले की साइड से, तो मैं यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी, चार इंच पर एक निशान लगाऊंगी, सिलाई मार्जिन के लिए चाहिए होगा। और इस तरफ से हमें ढाई इंच तैयार चाहिए तो हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे, साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे, क्योंकि हमें ढाई इंच का बेल्ट चाहिए तो एक इंच हमारा सिलाई मार्जिन में जाएगा इस तरफ भी। तो मैंने साढ़े तीन इंच पर इधर निशान लगा लेना है। अब इन दोनों निशानों को हम स्केल की हेल्प से मिला देंगे।
तो यहाँ पर मैंने स्केल की हेल्प से इन दोनों निशानों को मिला दिया है। अब मिलाने के बाद इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने कटिंग कर लिया है। अब कटिंग करने के बाद देखिए पार्ट्स हमारे इस तरीके से रेडी हो गए हैं और यहाँ पर ये छोटे बड़े भी नहीं होते हैं क्योंकि हमने इसे एक साथ कट किया है ना, तो छोटे बड़े होने की कोई टेंशन यहाँ पर नहीं होती है। दोनों पार्ट्स इस तरीके से रखे जाएंगे आमने सामने और ये बेल्ट जो ज़्यादा वाला हिस्सा होता है ना, ये इस तरीके से रखा जाता है। अब चलिए हम इस कटोरी में टक्स लगा कर टक्स का निशान लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे सेंटर से इस तरीके से फोल्ड कर दूँगी जहाँ पर हमारा सेंटर मार्क है। तो इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दिया है। अब फोल्ड करने के बाद जो हमने दो इंच लिया था ना, वो टक्स के लिए लिया था। तो यहाँ पर हम एक इंच पर निशान लगाएंगे बंद भाग की साइड से और यहाँ पर टक्स की लेंथ लेंगे, सवा दो ले सकते हैं, ढाई ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सवा दे दो ले रही हूँ, सवा दो, क्योंकि नॉर्मल लेंथ का ब्लाउज़ है। आप ढाई तक ले सकते हैं अगर ब्लाउज़ की लेंथ ज़्यादा है तो। अब दोनों निशानों को स्केल की हेल्प से मिला देंगे हम। तो इस तरीके से मैंने मिला दिया है यहाँ पर। तो ये आपका टक्स बन चुका है इस तरीके से। आप चाहे तो बस्ट पॉइंट की हेल्प से भी कर सकते हैं, पर मुझे ये ज़्यादा परफेक्ट तरीका लगता है। मैं आपको बस्ट पॉइंट वाला तरीका भी सिखा दूंगी। तो ये डार्ट कुछ इस तरीके से होता है, राइट साइड से पकड़कर हम इसे सिलाई लगा देते हैं। तो बस्ट पॉइंट वाला तरीका कुछ इस तरीके से रहेगा। इस तरीके से आपको बस्ट पॉइंट देखकर आधा इंच प्लस करके निशान लगा लेना है, पर मुझे वो तरीका ज़्यादा परफेक्ट लगता है। आप चाहे तो इस तरीके से बस्ट पॉइंट भी नाप सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पूरा ब्लाउज़ का जो फर्मा है वो कंप्लीट हो गया है। इस तरीके से आप किसी भी साइज़ का फर्मा कटिंग कर सकते हैं। आपको आज का वीडियो पसंद आया या नहीं, समझ में आया या नहीं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नाप से मैं आपको कटिंग करना भी बता दूंगी ब्लाउज़ से। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.